So hey guys, welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज की वीडियो हम बात करेंगे bitcoin के बारे में, चलेंगे bitcoin के चार्ट पे और स्टडी करेंगे प्राइस एनालिसिस, कैसे बिहेव कर रहा है प्राइस, कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हमें ध्यान में रखने हैं एंड हमको कब तक जो है मार्केट ऐसे ही साइडवेज देखने को मिलने वाला है उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि मार्केट साइडवेज जा रहा है, वॉल्यूम इतना नहीं है एंड उसके बाद जो है मार्केट एक पर्टिकुलर पॉइंट पर साइडवेज जाके जब रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करने पा रही है उसके बाद वो नीचे हो जाता है, नीचे चला जाता है मार्केट। तो उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोशिश करिए कि वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। एंड यस प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें, क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है और जो हमारा कंटेंट है यूट्यूब प्रमोट करता है। तो प्लीज़ आज से आज जो है वीडियो को लाइक जरूर करें एंड हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। सो, सीधा शुरू करते हैं। तो करेंटली अगर आपने हमारी पुरानी कुछ वीडियोस देखी हैं जो हमने रिसेंटली डाली हैं, उनमें बताया गया था कैसे जो पॉइंट्स हैं सेम वैसे ही वर्कआउट हो रहा है। आप देख सकते हो वॉल्यूम है नहीं हमारे पास ऊपर। मैंने आपको बोला था कि मार्केट नीचे जाने का जो है सिनेरियो ज़्यादा देखने को मिल रहा है मेरे को रादर देन ऊपर जाते हुए। एंड देख सकते हैं आप यहाँ से प्राइस साइडवेज मूव हुआ, रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक करने की कोशिश की बट नहीं, प्राइस डंप, उसके बाद डंप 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 हमको फिफ्थ मार्च को ये इस एरिया में आता हुआ देखने को मिला। एंड जब मैंने आपको बताया था कि ये जो एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है एंड ये जो एरिया से आप देख सकते हो यहाँ पर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं हो पाई एंड उसके बाद वॉल्यूम की कमी से हमको डंप होते देखने को मिला। पहले हमारा एग्जैक्ट टू दी पॉइंट हमारा जो है बेसिकली सपोर्ट लेवल्स हिट हुए हैं। एंड अगर हम आज देखें तो जो आज सिनेरियो देखने को मिल रहा है, जो मार्केट है बेसिकली इसने ये जो कह सकते हो इस एरिया का काफ़ी एक मेजर पॉइंट था उसको ब्रेक करते हुए अब हमको देखने को मिल रहा है ये जो नाइन थर्टी की क्लोजिंग है जो कि सेवन मिनट्स में होने वाली है फोर आवर की, वो अगर हमको thirty seven thousand six hundred four के ऊपर देखने को मिले तो बेस्ट रहेगा। मार्केट जो स्ट्रक्चर है काफ़ी ज़्यादा बेसिकली अगर हम कहें बेरिश सा हो गया है, कह सकते हो ये एक तरह से हेड एंड शोल्डर बन सकता है अगर हम इसको कंसिडर करने की कोशिश करें कि ये एक शोल्डर है हेड, उसके बाद नीचे ये, ये एक राइट शोल्डर फॉर्मेशन कर रहा है ऑन अ सेम वर्ज है कि अगर ये head and shoulder into play होगा तो जो बेसिकली हमारी अगर मैं नेक लाइन की बात करूँ तो ये thirty seven thousand six hundred four रहने वाली है नियर अबाउट ऑलमोस्ट। बाकी इसके बारे में टेलीग्राम ग्रुप में चार्ट आपके साथ शेयर कर दूंगा, ये दूसरे वाले चार्ट पे मैं इसने पूरा प्रॉपर बनाया हुआ है। अगर हम देखें तो इंपॉर्टेंट एरिया जो मेरे ध्यान में रहने वाला है ये रहने वाला है thirty six thousand eight hundred sixty five से thirty six thousand nine hundred sixty six का एरिया मेरे अकॉर्डिंगली बहुत इंपॉर्टेंट है। हमको इसके नीचे क्लोजिंग नहीं देनी है फोर आवर में, I don't think होनी चाहिए। नीचे चल जाए प्राइस, विक बन जाए, thirty five thousand eight forty four से जंप देखने को मिले, बट येस ये एरिया बहुत क्रूशियल रहने वाला है। एंड उसके बाद मेजर क्रूशियल एरिया thirty five thousand eight forty four रहने वाला है। करंटली एक और सिनेरियो को लेके जिसको मैं जब ध्यान में दे रहा हूँ कि एक चीज़ हो सकती है कि प्राइस एक्शन बिहेव नो जो मर्जी को नेगेटिवली किया है, बट अगर आप ये पॉइंट देखेंगे एक और ये दो, तो हो सकता है इस जगह पे ये, क्योंकि काफ़ी देर से डाउन ट्रेंडिंग लेवल पे है, तो यहाँ पे हो सकता है एक डबल बॉटम बना के आपको एक पंप देखने को मिले। बट येस, डबल बॉटम तभी वैलिड रहेगा अगर ये सच में इस तरह से एक्ट किया और ये सपोर्ट हमारी जो है रिजिड रही, तो हमको देखने को मिल सकता है ये एरिया, ये लगा लो ये वाला एरिया भी नीचे भी आ जाए तो इसने विक बनाई थी, यहाँ पे ऐसे देखने को मिल सकता है। एंड अगेन एक डबल बॉटम एक्ट में आ सकता है। तभी मैं कह रहा हूँ कि ये जो हमारा एरिया है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं कहूँगा ध्यान में रखें आप। Thirty six eight hundred eight sixty five से thirty six nine hundred sixty six currently trade ले रहे हैं तो आप अच्छे से ले सकते हैं, स्टॉप लॉसेस टाइटली मेंटेन करें। करंटली मैं जो है ज़्यादातर ट्रेडिंग से अभी बाहर हूँ, Ankit भाई ट्रेड ले रहे हैं, खतरनाक खतरनाक ट्रेड ले रहे हैं एंड वो आपको ज़्यादा इन्फॉर्म रखेंगे, जो उनकी वीडियो शाम को आ जाएगी तो आप उस पर नज़र बनाए ज़रूर रखना। करंटली अगर मैं इंपॉर्टेंट बात करने की कोशिश करूँ, जो प्राइस का लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा इस टाइम नेगेटिव्स में चल रहा है एंड हमको बेसिकली एक डाउन ट्रेंडिंग लेवल ऑफ जो है ट्रेंड लाइन को पहले तो ब्रेक करना है, उसके बाद ही हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो है प्राइस एक्शन थोड़ा सा पॉजिटिव्स में जा सकता है। तो पहले तो ये जो लेवल है बेसिकली, ये जो down trending level of resistance का जो ये लेवल बन रहा है, आ, कह सकते हो ट्रेंड लाइन, एक डाउन ट्रेंड है, इसको पहले हमको ब्रेक करना पड़ेगा एंड उसके बाद ही हम कह सकते हैं कि जो प्राइस एक्शन है ऊपर जाने वाला है। करंटली अगर मैं बात करूँ, सब कुछ टेक्निकली हो रहा है, ये जितना भी प्राइस एक्शन देखने को मिला है टेक्निकली है, इसमें कोई ज़्यादा फंड रिलेटेड नहीं है। बट येस ओवरऑल अगर आप दुनिया भर के मार्केट्स की बात करो उसके अकॉर्डिंगली जो है प्राइस एक्शन कुछ खास अच्छा देखने को मिल रहा नहीं है। एंड ओवरऑल अगर मैं बात करूँ, स्टॉक्स वगैरह भी लोग कह रहे हैं कि अभी हाईली प्राइस्ड हैं, मार्केट साइकिल रीसेट नीचे जाएगा, अभी और नीचे हिट करना है ग्लोबली। एंड हमने देखने को मिला है कि ओवरऑल मार्केट्स ही काफ़ी लो चल रहे हैं। सो फाइनेंशियल मार्केट्स में इस टाइम करंटली प्रॉब्लम चल रही है, बट हमको देखना पड़ेगा कैसे ये जो है रशिया यूक्रेन की जो ये वॉर है बेसिकली टर्न ओवर होगी। जब इसमें रिलैक्सेशंस देखने को मिले, जब शांति हो जाएगी, तब हम कह सकते हैं कि एक तरफ से हमको एक स्विफ्ट मूवमेंट एक तरफ का पक्का देखने को मिलने वाला है, जिससे हमको डेफिनेट सोल्यूशन मिलेगा कि मार्केट बेसिकली जा किस तरफ रहा है। अभी मार्केट ऊपर नीचे आगे पीछे कर रहा है एंड हो सकता है कि हमको यहाँ से नीचे जाता हुआ देखने को मिले, कुछ की लेवल्स फिर से रिविजिट हो, बट स्टिल जो है आपको मैं कहूँगा अपनी एक एवरेज बाइंग की स्ट्रैटेजी बना लो, ठीक है ना, कि इस पॉइंट पे इस डंप पे मैंने यहाँ पे यहाँ पे बाय करना है, क्योंकि करंटली अगर मैं बात करूँ ऑल्ट कॉइन्स ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है, ठीक है, सच बात है। हमने जो पीछे किया है, जो हमने मैंने जितना भी इन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है, नो डाउट हम प्रॉफिट्स में चल रहे हैं, बट येस जो नंबर ऑफ प्रॉफिट्स हैं वो काफ़ी डिक्रीज़ हो गए हैं। इवन अगर मैं लास्ट सेवन डेज़ में कंपेयर करने की कोशिश करूँ तो यूनिस्वॉप एट डॉलर्स पे हो गया है, S C R T four, Aave one hundred fourteen में मिल रहा है आपको। एंड अगर ऐसे डंप चलता है तो अंडर हंड्रेड भी आ सकता है। आवे हारमोनी आप देख सकते हो ट्वेल्व सेंट्स, नो डाउट पास में बहुत स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट्स दिए हैं। एंड आप अगर आपने टाइम पे प्रॉफिट्स नहीं निकाले तो यार वो मेरी गलती नहीं है, वो आप सबको ध्यान में देने की चीज़। एंड आप देख सकते हो कि माना two point three six, Cardano eighty one cents and coins बहुत अच्छे अच्छे ऑफर्स हैं। बट मैं ये कहूँगा एक स्ट्रैटेजी बना लो कि आपको किस हिसाब से कितने टाइम के लिए आपको बेसिकली इसको जो है री इन्वेस्ट करके रखना है, ऑल्ट कॉइन्स बाय करने हैं अच्छे रिटर्न्स के लिए। क्योंकि अभी जो है बेसिकली मेरे हिसाब से अगर आप अच्छे गेन्स मांगते हो, अगर आप एक लॉन्ग टर्म होल्डर हो तो तो प्रॉब्लम नहीं है, बट येस अगर आप लॉन्ग टर्म में भी एक अच्छे गेन्स मान रहे हो तो कम से कम सिक्स मंथ्स का जो है एक पीरियड लेके चलो, इंक्यूबेट स्टार्ट का पीरियड, जिसमें आप बेसिकली अपने इन्वेस्टमेंट करो। क्योंकि जो चीज़ें हैं अभी कुछ खास इतनी है नहीं। मार्केट क्या कर रहा है बेसिकली, मार्केट क्या करता है, साइडवेज हो जाता है bitcoin, ऑल्ट कॉइन स्टेबल हो जाते हैं एंड उसके बाद ऑल्ट कॉइन में हल्का बहुत प्राइस पंप हो तो अगर जब वॉल्यूम ख़त्म हो जाता है मार्केट का तो फिर bitcoin डंप करता है, सारे ऑल्ट साथ में डंप करते हैं, जिसके करके क्या है जो एवरेज प्राइस है बेसिकली अगर किसी भी स्टॉक का मैं बात करूँ इन crypto वो कम होता जा रहा है। अगर मैं हम ओवरऑल ही बात करें, जैसे जो लेवल्स हमको देखने को मिल रहे थे फोर्टी फिफ्टी में पोलका डॉट देखने को मिल रहा था, dogecoin देख सकते हो इलेवन सेंट्स पे आ चुका है, मैटिक वन पॉइंट फोर, लेवल्स अच्छे होल्ड करके रखे हैं। बट जो मैं कहूँगा इसकी बाइंग जो है थोड़ा ध्यान में रख के चलना, क्योंकि जो मार्केट्स हैं overall financial markets throughout the world ये हाल चल रहा है, उनका थोड़ा पंप डंप देखने को उनमें मिल रहा है। और मैं कहूँगा डंप में जितना क्यूमुलेट हो वो करो, और नीचे के लेवल्स आएंगे वो क्यूमुलेट करो, तो ध्यान में रखना है इन चीज़ों को। एंड अपनी एक एवरेज बाइंग बनाना, again not a financial adviser, मेरा बस ये गोल है कि जो बेसिकली आपका लॉस है वो निग्लिजिबल रहे। बाकी यही अपडेट था इस वीडियो में एंड I do hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो करिए लाइक, शेयर अपने दोस्तों के साथ, उनको बताएं कैसे चल रहा है मार्केट में bitcoin को लेके एंड मार्केट कैसे रिएक्ट कर सकता है आने वाले दिनों में। प्लस चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल पे आएँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखें एंड सी या।